बाप घोड़ी से उतरेगा तभी तो बेटा घोड़ी चढ़ेगा ना।
उसे दो दो हाथ करने के लिए ललकारो, बचने का बस यही रास्ता।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहाँ देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की नूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है। ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा बा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा बा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा बा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है। ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है, क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा बा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट आसिफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केबल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा बा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था।
एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी 250 लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब 250 लड़कियों की नूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था।
जबकि दूसरे भाग में फतीमा वाह के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।
अजमेर में हुए रूह कंपा देने वाले स्कैंडल पर बनी फिल्म ajmer 92 का जानिए रिव्यू। साथ ही में जानिए कहा देखिए इस फिल्म को। ajmer 92 की कहानी एक सत्य घटना पर आधारित है। साल था उन्नीस सौ बानवे, अप्रैल के महीने में राजस्थान के अजमेर में सैकड़ों लड़कियों के साथ हुई हैवानियत की खबर ने पूरे देश को झकझोर कर रख दिया था। उस रोज भले ही सोशल मीडिया का जमाना नहीं था, लेकिन खबरों को आग की तरह फैलाने में ज्यादा वक्त नहीं लगता था। एक रोज एक खबर अखबार के फ्रंट पेज पर सोफिया गर्ल्स कॉलेज की छात्रों की न्यूड फोटोज ब्लर करके लगाए गए, जिससे पूरे देश में हलचल मच गई। कहानी थी हैवानियत की, कहानी थी सौ लड़कियों के साथ हुए दुष्कर्म की, कहानी थी दो सौ पचास लड़कियों के साथ हुए ब्लैकमेलिंग की। पीड़ितों ने अपने बयान में ऐसी बातें कही जिसने पूरे देश को हिलाकर रख दिया था। उनका कहना था कि शहर के रसूखदार परिवारों के कुछ लड़कों ने उनके साथ दुष्कर्म किया था। ये सिलसिला पहले एक लड़की से शुरू हुआ, पहले उसका दुष्कर्म किया गया, फिर आपत्तिजनक फोटो खींची गई और फिर उसे शहर भर में सर्कुलेट करवाने की धमकी दी गई। फोटो डिलीट करने का वादा कर पीड़ित छात्रा से अपनी दूसरी सहेली को लाने को कहा गया और इस तरह एक एक कर सौ लड़कियां हवस का शिकार बन गई। सौ लड़कियों के साथ हैवानियत हुई तो वही करीब दो सौ पचास लड़कियों की न्यूड पिक्चर सर्कुलेट हुई। एक के बाद एक कई लड़कियों ने तो सुसाइड भी कर लिया था। जांच शुरू हुई तो कई नामी परिवारों के लड़कों का नाम सामने आया, जिनमें मुख्य आरोपी फारूक चिश्ती, नफीस चिश्ती और अनवर चिश्ती थे। इनके परिवार अजमेर की दरगाह में काम करते थे। तीनों यूथ कांग्रेस से भी जुड़े हुए थे। पुलिस ने मामले की जांच पड़ताल की तो अजमेर के अठारह आरोपियों के खिलाफ केस दर्ज किया गया। एक एक कर पीड़ितों को बयान देने के लिए आगे बुलाया गया, लेकिन ज्यादातर पीड़ितों ने चुप्पी साध रखी थी। कुछ लड़कियां हैवानों के खिलाफ आवाज उठाने आई भी तो उन्हें डरा धमका कर चुप कराया दिया गया।
और मात्र दो लड़कियां अपने बयान पर डटी रही। रिपोर्ट्स के मुताबिक आठ आरोपियों को उम्र कैद की सजा सुनाई गई थी, जिनमें से चार को बरी कर दिया गया था और चार की सजा दस साल कर दी गई। वहीं कई अभी भी फरार है।
थिएटर्स में तहलका मचाया था। कई विवादों के बावजूद भी मूवी को दर्शकों के साथ साथ क्रिटिक्स का भी ढेर सारा प्यार मिला था। हालांकि कुछ लोगों ने अब तक द केरल स्टोरी नहीं देखी है, ऐसे में उनके लिए बड़ी खुशखबरी है क्योंकि मूवी जल्दी ओटीटी पर दस्तक देने वाली है। अदा शर्मा ने इंस्टाग्राम पर ये रोमांचक खबर अपने फैंस के साथ साझा की। फिल्म सुदीप्तो सेन द्वारा निर्देशित और विपुल शाह द्वारा समर्थित है। एक्ट्रेस ने लिखा, आखिरकार बहुप्रतीक्षित फिल्म जल्द ही जी फाइव पर आ रही है। हैशटैग द केरला स्टोरी का प्रीमियर 16 फरवरी को केवल हैशटैग जी फाइव पर होगा। द केरल स्टोरी 5 मई 2023 को सिनेमाघरों में रिलीज हुई थी। अब ये OTT platform जी फाइव पर 16 फरवरी से स्ट्रीम होगी। एक यूजर ने एक्साइटमेंट दिखाते हुए लिखा, वाह, मैं ये मूवी रिलीज होने के तुरंत बाद ही देखूंगा। द केरल स्टोरी तीन लड़कियों की कहानी है, शालिनी, निमा और गीतांजलि, जिन्हें उनकी रूममेट असीफा द्वारा दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया जाता है। द केरल स्टोरी को दो भागों में विभाजित किया गया है। पहले भाग में दिखाया गया है कि कैसे लड़कियों को दूसरे धर्म में परिवर्तित करने के लिए प्रेरित किया गया था, जबकि दूसरे भाग में फतीमा वा के रूप में शालिनी की यात्रा एक आतंकवादी समूहों की परिवर्तित सदस्य और अफगानिस्तान में उसकी कैद को दिखाया गया है। अदा शर्मा ने मूवी की सफलता पर कहा, द केरल स्टोरी के साहसी निर्माता विपुल शाह और सुदीप्त सेन इस फिल्म को जीवंत बनाने के लिए कड़ी मेहनत करने के लिए सराहना के पात्र है। बॉक्स ऑफिस पर शानदार सफलता के बाद दुनिया भर में इतिहास रचते हुए ये अब तक की सबसे अधिक कमाई करने वाली फीमेल लीड फिल्म बन गई है। अब हम जी फाइव पर फिल्म की रिलीज का इंतजार कर रहे हैं। ओटीटी जर्नी के बारे में उत्साहित विपुल अमृतलाल शाह ने कहा, बॉक्स ऑफिस पर जबरदस्त सफलता के बाद हमें हजारों मेल मिल रहे हैं कि द केरल स्टोरी ओटीटी पर कब आएगी। उन्होंने कहा, तो आखिरकार इंतजार खत्म हुआ और ये यहाँ है। द केरल स्टोरी का प्रीमियर जी फाइव पर होने जा रहा है और आपके घर में बैठकर फिल्म देखना एक अद्भुत अनुभव होने वाला है। और ऐसे कई क्षण हैं जहां आप फिल्म को बार-बार देखना या देखना चाहोगे।